दोस्तों, हीरो की तरफ से Karizma ZMR bike Bharat में फिर से एक बार लॉन्च होने वाला है और आज इस वीडियो में हम आपको इस नई बाइक के बारे में डिटेल में बताएंगे। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले लक्ष्मी माता उन सभी पर अपनी कृपा बनाए रखना जिन्होंने इस वीडियो को लाइक किया है और हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया है। अब हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं। Hero karizma को कंपनी ने पहली बार मई 2003 में लॉन्च किया था और कंपनी ने साल 2019 में इसकी आखिरी मॉडल के तौर पर बेचे जाने वाली Karizma ZMR को खराब सेल्स के चलते डिसकंटिन्यू कर दिया था। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक कंपनी इस बाइक को इस साल के अंत तक बाजार में उतारेगी। जानकारी के अनुसार नई Hero karizma को बिल्कुल नई लुक और डिज़ाइन के साथ पेश किया जाएगा और ये नई प्लेटफॉर्म पर तैयार की जाएगी। बताया यह भी जा रहा है कि कंपनी 210 सीसी की नई लिक्विड कूल प्लेटफॉर्म पर काम कर रही है और इसी पर इस नई बाइक को तैयार किया जाएगा। अगर पहले की बात करें तो करिश्मा को कंपनी ने 223 सीसी की क्षमता वाली एयर कूल्ड इंजन के साथ पेश किया था। ये इंजन 20 PS की पावर और 19 Nm का पीक टॉर्क जनरेट करता था। अपनी खास स्पोर्टी लुक और दमदार इंजन के चलते ये मोटरसाइकिल युवाओं के बीच काफ़ी पॉपुलर थी, लेकिन समय के साथ घटती मांग के चलते कंपनी ने इस बाइक को डिसकंटिन्यू करने का फैसला लिया था। अब इस नई बाइक में नई इंजन का इस्तेमाल कर रही है जो कि आपको 6 स्पीड गियरबॉक्स से लैस होने में दिखाई देगी। ये इंजन तकरीबन 26 PS की पावर और 30 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करने में कैपेबल होगा। इससे साफ है कि नई करिश्मा पिछले मॉडल की तुलना में ज़्यादा पावरफुल हो सकती है। इसके अलावा इस बाइक में smartphone connectivity, Bluetooth technology, LED lighting इत्यादि का भी इस्तेमाल देखने को मिल सकता है। अगर मार्केट में कंपैरिजन की बात करें तो नई करिश्मा का मुकाबला अपने सेगमेंट में पल्सर 250, जिक्सर 250 और डोमिनर 250 से होगा। तो हीरो की इस नई नवेली करिश्मा के बारे में आपका ओपिनियन कमेंट बॉक्स में ज़रूर रखिए। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिए और हमारे चैनल को भी आप सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़ जाइए।